Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम सूट का कपड़ा लेंगे। सूट के कपड़े में यहाँ पर हम तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे। तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाने के बाद अब हम आठ इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हम लाइन अप कर देंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें लाइन अप करना है। दोनों साइड से लाइन अप करने के बाद अब हम यहाँ से हल्का सा गोल शेप में लाइन अप करेंगे। लाइन के बाहर भी हमें हल्का सा लाइन अप कर लेना है। अब हम यहाँ ऊपर की तरफ से ये देखिए ऐसे लाइन अप करेंगे। ये वाले लाइन में हमें ऐसे ज्वाइंट हो जाना है। अब हम यहाँ पर ढाई इंच की लंबाई नापेंगे ऐसे और टिक लगा लेंगे। अब हम यहाँ से ऐसे लाइन अप कर लेंगे और टिक में ज्वाइंट हो जाएँगे। ये देखिए, इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी cutting करेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी cutting कर लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से गले के डिज़ाइन की हमने cutting कर ली है। अब हम कपड़े को ओपन कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी cutting कर लेनी है। डिज़ाइन को तैयार करने के लिए ये दोनों कपड़े को अभी हम साइड में रखेंगे और ये जो हमारा सूट का कपड़ा है इसे हम बीच में से ऐसे फोल्ड कर देंगे। अब हम एक लंबा सा चौड़ा सा बकरम लेंगे। बकरम को बीच में से फोल्ड करेंगे और सूट के कपड़े के नीचे हम यहाँ पर लगाएंगे। जिस शेप में हमारा सूट का cutting हुआ है बिल्कुल उसी शेप में हम यहाँ से ऐसे लाइन अप कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, बकरम के ऊपर कुछ इस तरीके से हमने लाइन अप कर लिया है। अब हम यहाँ से तीन इंच दो पॉइंट की लंबाई नापकर ऐसे टिक लगाएंगे। इस तरीके से चौड़ाई नापकर टिक लगाने के बाद इस टिक को हम लाइन अप कर लेंगे। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी cutting कर लेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी cutting कर लेनी है।
तो ये देखिए हमने डिज़ाइन की cutting कर ली है। इस डिज़ाइन को हम इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देंगे। कपड़े पे चिपकाने के बाद अब हम डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हाफ गोल शेप में कटा हुआ एक बकरम कपड़े पे ऐसे चिपका लेंगे। इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों तीन इंच है। सेम साइज़ का एक और दूसरे कलर का कपड़ा लेंगे। दोनों कपड़े को ऐसे ज्वाइंट करके जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में सिलाई कर लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और किनारे के साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हम डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करेंगे। तो ये देखिए हमने डिज़ाइन को सीधा कर लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से हमें 10-12 ऐसी डिज़ाइन बना लेनी है। अब हम सारे डिज़ाइन को फोल्ड करके यहाँ पर ऐसे लगाएँगे। ये देखिए पहले डिज़ाइन को ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर ये वाले डिज़ाइन के ऊपर हम इस डिज़ाइन को ऐसे लगाएँगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे डिज़ाइन को फोल्ड करके यहाँ पर लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और किनारे के साइड से एक्स्ट्रा डिज़ाइन को ऐसे कट कर लेंगे। डिज़ाइन के इस पैटर्न को तैयार करने के बाद अब हमें चकोर शेप में कटा हुआ ढेर सारा कपड़ा लेना है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों तीन इंच है। कपड़े को फोल्ड करके हम ऐसे डिज़ाइन बनाएँगे। एक के बाद एक सारे कपड़े को बिल्कुल इसी तरीके से फोल्ड करना है और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, सारे कपड़े को ऐसे फोल्ड करके डिज़ाइन बनाते हुए हमने इस डिज़ाइन की एक लंबी सी लाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हम इस डिज़ाइन को उल्टा करके यहाँ पर लगाएँगे और जिस शेप में हमारा कपड़ा है बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन को ऐसे लगाएँगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला देंगे। डिज़ाइन को कपड़े में ज्वाइंट करने के बाद धागे को कट करेंगे और इस डिज़ाइन को हम फोल्ड करके ऐसे सीधा कर लेंगे। ये देखिए हमने डिज़ाइन को सीधा कर लिया है। अब हम इस डिज़ाइन को सूट के कपड़े में यहाँ पर ऐसे लगाएँगे। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हम धागे को कट करेंगे और डिज़ाइन के दूसरे साइड में सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए डिज़ाइन के दूसरे साइड में हमें यहाँ से सिलाई चलानी है।
अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन में चौड़ी पट्टी को लगाना है। तो ये देखिए डिज़ाइन को उल्टा करेंगे और दो इंच चौड़ा उरेबी कटा हुआ एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े को फोल्ड करके हम यहाँ पर लगाएँगे और जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे लगाते हुए इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। डिज़ाइन को सीधा करेंगे और यहाँ से हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। कपड़े को टाइटली खींचते हुए फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन का ये दोनों टुकड़ा लेना है। अब हम दो इंच चौड़ा उरेबी कटा हुआ एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े को फोल्ड करके हम यहाँ पर लगाएँगे। जिस शेप में हमारी डिज़ाइन की cutting की गई है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। कपड़े को हमें सीधा करके यहाँ से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते समय फ्रेंड, आपको इस बात का ध्यान रखना है, फोल्ड किया हुआ कपड़ा कहीं चौड़ा और कहीं पतला नहीं होना चाहिए, एक साइज में होना चाहिए, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से डिज़ाइन का जो हमारा दूसरा टुकड़ा है उसमें भी हमें ऐसी चौड़ी पट्टी तैयार कर लेनी है। अब दोनों टुकड़े को हमें गले की डिज़ाइन में यहाँ पर ज्वाइंट करना है। ये देखिए, ऐसे ज्वाइंट करेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ से सिलाई चलाएंगे, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठेगा। अब हम धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी हमें ऐसे ज्वाइंट कर लेना है इस कपड़े को। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नए डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे।
धागे को कट करने के बाद अब हम डिज़ाइन में मार्केट वाले बटन को लगाएँगे। तो मार्केट जैसा बटन घर पे बनाने के लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉक कर लेंगे। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। सुई धागा की मदद से हमें डिज़ाइन में बटन को यहाँ पर लगा देना है। अगर आप डिज़ाइन में मोती को लगाना चाहते हैं तो ये देखिए, डिज़ाइन में कुछ इस तरीके से आप मोती भी लगा सकते हैं। Thanks for watching my video.